बॉलीवुड के किंग खान कहे जाने वाले शाहरुख खान एक ऐसे एक्टर हैं जिनकी जर्नी हम सबके लिए इंस्पायरिंग है। शायद ही किसी ने सोचा होगा कि दिल्ली का एक मामूली सा लड़का बॉलीवुड का किंग बनेगा, लेकिन एसआरके की यह सक्सेस उन्हें रातों रात नहीं मिली, इसके पीछे उनकी कड़ी मेहनत छिपी हुई है। तो आज हम इस वीडियो में जानेंगे बॉलीवुड के बादशाह यानी शाहरुख खान से related ten unknown facts. Number one, Shahrukh Khan का जन्म 1965 में दिल्ली में हुआ था। उनके पिता का नाम मीर ताज मोहम्मद था, जो इंडिया के यंगेस्ट फ्रीडम फाइटर थे, जिन्होंने हमारे देश के इंडिपेंडेंस के लिए लड़ाई की थी। लेकिन अनफॉर्चुनेटली शाहरुख खान ने अपने पिता को महज 15 साल की उम्र में खो दिया और 26 साल की उम्र में उनकी मां का भी देहांत हो गया। आज भी कई इंटरव्यू में शाहरुख खान अपने सक्सेस को अपने माँ पिता को डेडिकेट करते हैं। नंबर टू, शाहरुख खान ने अपनी स्कूलिंग दिल्ली के सेंट कोलंबस से कंप्लीट की थी, जहां उन्हें स्कूल का highest award sword of the honour भी मिला था। स्कूलिंग कंप्लीट करने के बाद एसआरके ने दिल्ली यूनिवर्सिटी के हंसराज कॉलेज से इकोनॉमिक्स में अपना ग्रेजुएशन कंप्लीट किया था, लेकिन ज़्यादातर समय वह दिल्ली थिएटर एक्शन ग्रुप में एक्टिंग सीखने में स्पेंड करते थे। नंबर थ्री, एसआरके ने लेट नाइनटीन एटीज़ में अपनी एक्टिंग करियर की शुरुआत की थी, जहां सबसे पहले उन्हें फौजी नाम का एक टेलीविजन शो करने का मौका मिला था। इस शो में एसआरके ने अभिमन्यु राय का रोल प्ले किया था, जो शो के मेन प्रोटैगनिस्ट विक्रम राय का साइड किक था। फौजी एक इंस्टेंट हिट साबित हुई थी, जो एसआरके के लिए भी मेजर ब्रेक थ्रू थी। नंबर फोर, हम सबको पता है कि 1992 में आई दीवाना एसआरके की डेब्यू मूवी थी, लेकिन आप यह जानकर हैरान हो जाएंगे कि दीवाना से पहले एसआरके ने दिल आशना है की शूटिंग कंप्लीट की थी, लेकिन रिलीज में कांस्टेंट डिले होने के वजह से दीवाना दिल आशना है से पहले रिलीज हो गई एंड एसआरके की ऑफिशियल डेब्यू मूवी भी बन गई। नंबर फाइव, आज shahrukh khan as an actor पूरी दुनिया में फेमस हैं, लेकिन आप यह जानकर हैरान हो जाएंगे कि बचपन में वह, वह एक स्पोर्ट पर्सन बनना चाहते थे। स्कूल के दिनों में एसआरके हॉकी एंड फुटबॉल में बहुत ही अच्छे थे। आज भी हम एसआरके का स्पोर्ट में झुकाव देख सकते हैं, जहां वह आईपीएल की सबसे महंगी टीम कोलकाता नाइट राइडर के मालिक हैं। हमेशा वह मैच के दौरान अपनी टीम को सपोर्ट करते दिखते हैं। नंबर सिक्स, हम सब जानते हैं कि एसआरके का सिग्नेचर पोज आज पूरी दुनिया में कितना फेमस है, लेकिन असल में एसआरके ने खुद यह पोज क्रिएट नहीं किया है। दीवाना मूवी के शूटिंग के दौरान डायरेक्टर फराह खान ने एसआरके को यह आइकॉनिक पोज सजेस्ट किया था, जो आज एसआरके की हर मूवी का इंटीग्रल पार्ट बन चुका है। नंबर सेवन, शाहरुख खान का एक ह्यूज स्टारडम है जिसमें उनके लाखों चाहने वाले हैं। इन्हीं फैंस में से एक एसआरके को हर साल उनके बर्थडे के दिन मून के लैंड का पीस गिफ्ट करती है और इस बात को खुद एसआरके ने अपने एक इंटरव्यू में कंफर्म किया था।
नंबर एट 2013 में एसआरके ने अपने पिता के नाम मीर ताज मोहम्मद खान पर एक फाउंडेशन की शुरुआत की थी, जिसका गोल वुमेन एम्पावरमेंट था, खासकर उन वुमेन्स के लिए जो एसिड अटैक से सफ़र करती हैं। यह फाउंडेशन हर साल लगभग 1500 एसिड अटैक विक्टिम की मदद करती है। नंबर नाइन एसआरके ने अपनी कई इंटरव्यू में यह एक्सेप्ट किया है कि 1994 में आई उनकी मूवी कभी हाँ कभी ना उनकी सबसे फेवरेट मूवी थी। खुद एसआरके ने इस मूवी की ओपनिंग के दिन मुंबई सिनेमा के टिकट विंडो पर कभी हाँ कभी ना की टिकट बेची थी। नंबर टेन एसआरके 750 मिलियन डॉलर के नेटवर्थ के साथ दुनिया के 10 सबसे अमीर एक्टर के लिस्ट में इकलौते इंडियन हैं। तो यह थी बॉलीवुड के किंग खान कहे जाने वाले शाहरुख खान से रिलेटेड टेन अननोन फैक्ट्स। अगर आप इसके अलावा शाहरुख खान के बारे में और कुछ जानते हैं तो हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा।